जय श्री राम गुरु जी।
जय श्री राम बेटा, जय श्री राम।
गुरु जी अभी हमारे भक्त सभी mehandipur balaji के दर्शन करके आए और उनको बहुत ही आनंद फील हुआ। अब वो जोत का कार्यक्रम कर रहे हैं। गुरुजी उनका प्रश्न है कि हमारी जोत में कोई विघ्न आए या कुछ भी उसमें संकेत आते हैं तो उनको थोड़ा सा मार्गदर्शन करें कि वो जोत किस प्रकार से जलाएं।
देखिए, मेहंदीपुर में बहुत प्यारे दर्शन हुए, इतना मतलब रस ही नहीं था और पूरा मेहंदीपुर एक किस्म से ये मान के चलिए कि भक्तों ने बिल्कुल आमने सामने खड़े होकर दर्शन किए। तो जो लोग भगत मेहंदीपुर जाते हैं, सबसे पहले तो मेहंदीपुर जाने से संकट रोकते हैं, संकट रोकते हैं तो लेकिन जिद्दी होकर के जो लोग मेहंदीपुर जाते हैं वो इतिहास रचते हैं। जब आप मेहंदीपुर हो आए हैं, आपने सारे कार्यक्रम कर लिए हैं, कार्यक्रम करने के बाद अब आप वापस गए हैं। वापस जाने के बाद जिस गुरु के साथ आप गए हैं उनके साथ आप उनसे आदेश लें कि गुरुजी हमें जोत जलानी है, कितने दिन की जोत जलानी चाहिए। तो आपकी जोत गुरुजी आपके कार्यक्रम के अनुसार आपको आपकी जोत का जोत का आदेश दे देते हैं। इस प्रकार से आप अपनी जोत जलाते हैं। तो जोत जलाने से पहले घर का माहौल इतना खुशहाल होना चाहिए, इतना प्यारा माहौल होना चाहिए घर का कि आपके घर में शक्तियाँ प्रवेश करें। घर में लड़ाई झगड़ा ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। ये चीज़ें आएंगी तो आपके घर में नकारात्मक शक्तियाँ आएंगी और नकारात्मक शक्ति आपकी लड़ाई भी करवा सकती है, आपका झगड़ा भी करवा सकती है। आपको इन सब से दूर रहना है। तो आपको केवल करना है एक ही काम, ले जल लेकर हाथ में संकल्प ले लें। जिन्होंने जोत जला दी है वो भी आप संकल्प ले सकते हैं। संकल्प लेकर के बोले कि मेरे इतने दिन की जोत है बाबा जी, मेरे घर पे आप आन विराजें, मैं जो भी भोग दूंगी, जो भी आपको, आपको जो भी हम आपको भोग देंगे वो आपको स्वीकार हो, जो भी न्यूनता या अधिकता हो गई है उसे स्वीकार करें। ऐसा कह के आपने भोग को अर्पण कर देना है। जब भोग दें, जब बाबा जी को भोग का भोग का प्रसाद केवल आपको ही लेना है। जब आपके घर में जोत जल रही हो, ध्यान रखें उस वक्त क्लेश ना करें, क्योंकि आपके घर में जोत का आगमन हो चुका है। क्योंकि जिस घर में मेहमान आते हैं उस घर में क्लेश होता है तो मेहमान चले जाते हैं। जिस घर में देवी देवता आते हैं, जिस घर में क्लेश होता है, लड़ाई झगड़ा होता है, वहाँ देवी देवता वास नहीं करते, वहाँ देवी देवता बाहर चले जाते हैं। और जब देवी देवता बाहर चले जाते हैं तो वहाँ दरिद्र आता है। तो आप इस प्रकार से करें कि आपके घर के अंदर देवी देवता आएँ, आप प्यार त्योहार वाला माहौल बनाएं, छोटी छोटी बातों को इग्नोर करें। और अब आपने जैसे आपकी जोत जल जाती है, जोत जलने के बाद कई बार क्या होता है, जिनकी अखंड जोत है तो वो जोत को छेड़ लेते हैं। जोत को छेड़ने से पहले आप किसी उस जोत को हस्तांतरण करें, दूसरी जोत में ले लें, फिर उसको छेड़ें और उसके बाद फिर वापस से आप उसको जोत जलाएं। इससे आपकी जोत अखंड जोत नहीं होती। जब भी आप ध्यान रखें, जब भी आप जोत को छेड़ें, आप हमेशा एक नई जोत उसी जोत से जला के और उसके उसको छेड़ें, फिर जाके आप उसको कर सकते हैं। उसको सही कर लें, सेट कर लें जैसे आपने करना है। उसके फूल हैं उसको एक जगह पे इकट्ठा कर लें। अगर आपको कहीं शरीर में कष्ट हो रहा है, पीड़ा हो रही है, शरीर में कहीं दोष हो रहा है किसी प्रकार से, तो आप बाबा जी से थोड़ा सा घी मांग करके उस जोत में से ले सकते हैं।
घी लें और उस घी में से और जो कि आप तेल मालिश वगैरह जो भी चीज़ करते हैं उसमें और मिला के हल्की सी मालिश करें जहाँ पे आपको पीड़ा हो रही है, जहाँ पे कष्ट हो रहा है, पेट में हो रही है, सिर में हो रही है या आपके घुटनों में हो रही है, जहाँ पे भी हो रही है, आप उसको जोत के घी को लगाएं। और जैसे ही आपने जोत के घी को लगाते हैं तो आपको वहाँ पे पीड़ा का आराम आता है। अब जैसे आपको मान लो, मान लेते हैं कि किसी की ग्यारह दिन की जोत संपूर्ण हो रही है, तो आपके घर में ग्यारह दिन बाबा जी का आगमन ऐसा होना चाहिए, बड़ा मस्ती भरा आगमन होना चाहिए। सुंदरकांड का पाठ कर सकते हैं, हनुमान चालीसा पढ़ सकते हैं, घर में जय श्री राम बोल सकते हैं। जैसी जिसकी भावना वैसा ही फल दे, भावना जैसी होगी आपको वैसा फल मिलेगा। जोत संपूर्ण होने के बाद आपको जो आपने भोग लगाया है, भोग अलग अलग दिन में अलग अलग लग सकते हैं। जैसे पहले पंचमेवा का भोग लगा सकते हैं आप, फिर चूरमे का भोग लगा सकते हैं। ये भोग केवल आपको खाना है, आपको किसी को नहीं देना। आपने वो चीज़ खानी है जो बाबा जी को पसंद है या आपको जो पसंद है वो चीज़ें खानी है। और साथ में अपने पितरों को राम दरबार में शरण देने के लिए धन्यवाद कहते रहना है कि धन्यवाद गुरु जी, धन्यवाद balaji महाराज, आपकी कृपा से हमारे पितर राम दरबार में शरण ले चुके हैं। जो जब भी नकार, और एक प्रार्थना करते रहना, हमारे घर में कोई भी नकारात्मक शक्ति प्रवेश ना करे, केवल प्रवेश करे तो आपकी शक्ति प्रवेश करे, ऐसा हमें आशीर्वाद देके जाएं। मतलब इस आशीर्वाद के अंदर आपको साक्षात आपने ये मांग लिया है कि नकारात्मक शक्ति हमारे घर में आए ही ना, केवल आए तो आप ही आए। तो आप सोचिए, जब हमने ये कहा कि हम आप ही आए तो आपका मान सम्मान हम करेंगे। और जब बाबा जी आपके घर में आते हैं तो जोत का आपने कर दिया, उसके बाद आंख बंद करके भोग लगवाएं। भोग लगने के बाद फिर आपने करना होता है उस भोग को आंख बंद कर लें, क्योंकि भोग लगते वक्त आपको बिल्कुल आंख नहीं खोलनी होती। और भोग का प्रसाद जो होता है उसे बांट दें, वितरण कर दें अपने परिवार में। फिर जैसे आपका भोग होता है, फिर एक अरदास लगती है, वो अरदास आपको लगानी होती है। जब आपके घर में जोत जल रही हो तो अरदास लगाएं। और जो ये सारे के सारे प्रोसेस हैं, ये जो जितने भी अपने प्रक्रिया की हैं, इन प्रक्रियाओं के दौरान पे आपके घर में गृह क्लेश हो सकता है, आपके घर में घर में कोई दिक्कत भी हो सकती है, आपके घर में कोई बाधा भी हो सकती है, आपके घर में ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। इस प्रकार से आपको ये जोत संपूर्ण करनी है। और जैसे जोत संपूर्ण होए, संपूर्ण जोत वाले दिन आपको मांगना है बाबा जी से आशीर्वाद, आपको मांगना है बाबा जी से घी। और इन दौरान पे अगर किसी को कोई संकट पीड़ा हो रही हो तो गुरु जी से फ़ोन कर करके पूछ सकते हैं कि गुरु जी अब हमें पीड़ा हो रही है, हमारे को कष्ट हो रहा है, क्योंकि संकट भी रोक सकता है ऐसे समय में, पूजा करने में भी रोक सकता है, आपकी जोत में विघ्न भी आ सकता है, आपकी जोत में ऐसे व्यक्ति आ सकते हैं जो शराब पी रहे हों, जो ये चीज़ें कर रहे हों। आपको लहसुन प्याज का परहेज जरूर करना है, जो पीड़ित है उस व्यक्ति को जरूर परहेज करना है।
तो आप सभी को ये जो वीडियो बनाई है, इस वीडियो का मकसद ये है क्योंकि हम लोग मेहंदीपुर से आए हैं, बहुत सारे लोग जो हैं जोत का सवाल मेरे से कर रहे थे, वो जोत जोत संपूर्ण कर लें, उसके बाद क्या करना है उसकी जानकारी हम अगली वीडियो में देंगे। जय श्री राम भक्तों, आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आएगी। इस वीडियो को लाइक करें, share करें, SUBSCRIBE करें और बाबा के प्रचार में अपना नाम जोड़ दें। आप भी बाबा के सेवादार हैं, तो आप सेवादार हैं, मैं सेवादार हूं, मैं जय, मेरे लिए जय श्री राम, आपके लिए जय श्री राम, जय श्री राम भक्तों, जय श्री राम।